देखे गणेश जी को तो कहते ही हैं विग्न हरता दुख हरता क्योंकि वो अपने भक्त जनों की तमाम मुसीबते अपने साथ ले जाते हैं और मुश्किल के समय जो आपके साथ डटकर खड़ा रहे ना वही सच्छा साथ ही होता है और कहीं ना कहीं ये बात अब सुनाक्षी क को भी पता लग गई है कहां हम कहां तुम में सुनाक्षी को जी हां क्योंकि मुश्किल के वाक्त आखिरकार डॉक्टर रोहित तो उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं हालात कैसे भी हो मुश्किले कितनी भी बड़ी हो प्यार करने वाला अगर साथ हो तो हर मुश्किल आसान हो जाती है सुनाक्षी की जिंदिगी में मुश्किले कम होने का नाम ही नहीं ले रही बपा का आगमन हो तो गया पर मुश्किले शायद अभी तक खत्म नहीं हुई एक स्कैंडल की वज़े से सोनाक्षी की जिन्दिगी की काया पलट हो चुकी है और ऐसे में एक सच्चे साथी की तरह रोहित सोनाक्षी का साथ दे रहा है वो जानता है सोनाक्षी अपनी तकलीफ किसी को नहीं बताएगी और इसी लिए वो उसे एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड रहा उसके मूड को चियर आप करने के लिए वो हर मुमकिन कोशिश कर रहा है बस यही सोच कर कि सोनाक्षी की मायूसी दूर हो जाए बस इसी कोशिश में रोमैंस का भी मौका मिल गया दोनों को वो बात और है कि रोमैंस के ये पल जादा देर नहीं टिके क्योंकि घर वाले आ गए थे कभी पूजा पहुच गई इनके बीच तो अगले ही पल सोनाक्षी की मा का गुस्ता भी फूट पड़ा सोनाक्षी पे अब रोमैंस के बीच ड्रामा भी खूब होगा विसे ड्रामा तो आगे और होने वाला है तो नाक्षी इस वक्त एक बहुत डिफिकल्ट माइंसेट में है तो वो कुछ तेर के लिए अकेले चली जाती है क्योंकि कोई नहीं आ रहा है सारे फ्रेंद्स बैक आउट कर रहे है पंडिजी नहीं आया है पूजा करने के लिए कोई पडोसी नहीं आ रहा है तो एक तरह से पूरी सोसाइटी जो है वो बॉयकाउट कर रही है गलत इल्जाम जो लगा है उसको सच मान के तो वो अकेले अपने रूम में चली जाती है और रोहित अंडिस्टाइंट्स की कुछ गडबड है सोनाक्षी पर बपा की कृपा होगी पर इतनी जल्दी नहीं एक तरफ से ये कहा जा सकता है कि ये मुश्किल भरे पल ही होंगे जो सोनाक्षी और रोहित के रिष्टे को और मजबूत करेंगे मुंबई से कलीम सल्मानी के साथ नेहा सावन्त की रिपोर्ट ये है एबी पी नियूज आपको रखे आगे